नमस्ते बच्चों, अपन ने चैप्टर के पहले भाग में पढ़ा था कि परिमेय संख्या क्या होती है, उनके क्या गुणधर्म होते हैं, उनके योज्य तत्सम, गुणात्मक तत्सम, ये बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी। और अब जो चीज़ें बची हुई है वो इस भाग दूसरे में पढ़ेंगे अपन। देखिए, इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे कि परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर कैसे निरूपित करते हैं। अपन जानते हैं कि एक संख्या रेखा होती है जिन पर सभी संख्याओं को निरूपित किया जा सकता है। वो ये देखिए, इस तरह की संख्या रेखा है एक, और इसके जो बीच में होता है वो जीरो होता है। इधर वाली संख्याएं तो धनात्मक होती है और इधर वाली ऋणात्मक होती है। ये थोड़ा अपन ने परिचय जान लिया जो कि अपन छोटी कक्षाओं में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो इस पर अपने परिमेय संख्याएं हैं उनको कैसे निरूपित करेंगे वो चीज अपन सीखेंगे। तो उदाहरण के लिए अपन ने एक उदाहरण लिया है कि दो बटा पांच, यानी कि ये एक परिमेय संख्या है दो बटा पांच, इसको संख्या रेखा पर कैसे निरूपित करें। तो दो बटे पांच है, तो देखिए इसमें अपन क्या करेंगे कि यहां से यहां से यहां तक एक ले लेते हैं कि ये जीरो है और ये वन है। जीरो और एक के बीच में संख्या रेखा पर जीरो और एक डाल दिया। इसके अपन क्या करेंगे, नीचे पांच है तो इसके अपन क्या करेंगे कि पांच भाग कर लेंगे, एक दो तीन चार और ये पांच, ये पांच भाग कर लेंगे। तो ढंग से बना लेते हैं। ये वाला जीरो था और ये वन मान लेते हैं, इसके पांच भाग करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो इसको देखो, जीरो को, इसको जीरो को जीरो बट्टे पांच लिख सकते हैं अपन, और इसको अपन पांच बट्टे पांच लिख सकते हैं। देखिए पांच में पांच का भाग देते हैं तो एक आता है, तो इसको पांच बट्टे पांच लिख सकते हैं, और जीरो में किसी भी संख्या का भाग दे दो जीरो ही आता है। देखिए ये जीरो से ऊपर वाला देखो, नीचे तो पांच पांच है, नीचे वाला देखो जीरो, यहां से जीरो से स्टार्ट हुआ, यहाँ पर पांच तक चला है, यानी कि बीच में कहीं एक दो ऐसे आया होगा, यानी कि ये क्या होगा फिर, ये एक बट्टा पांच होगा, ये क्या होगा दो बट्टा पांच होगा, और ये क्या होगा तीन बट्टा पांच होगा, और ये क्या होगा चार बट्टा पांच। तो ये इसके जीरो और वन के पांच भाग किए, पहला जीरो जीरो बट्टा पांच, फिर एक बट्टा पांच, दो बट्टा पांच, तीन बट्टा पांच, चार बट्टा पांच और पांच बट्टा पांच, वन आ गया। तो इनमें देखिए कि अपने को किसको निरूपित करना है, दो बट्टा पांच को। इनमें देखिए दो बट्टा पांच का है, ये रहा, तो ये दो बट्टा पांच को अपन ने यहां पर संख्या रेखा पर निरूपित कर दिया। तो इसमें सीखा क्या आपने, देखिए दो बट्टे पांच को मैं ढंग से लिख के बताता हूं आपको। दो बट्टे पांच में क्या किया, सबसे पहले जीरो और जीरो और वन की एक नंबर लाइन पर अपन ने जीरो और वन क्या कर दिया, अपन ने ऐसे बना दिया, ठीक है, है ना, ठीक है। तो अब इसमें क्या किया अपने, जो हर है उतने टुकड़े किए हैं, कितने किए, जितना हर है। तो इसके पांच हर है, पांच है तो पांच टुकड़े किए, एक दो तीन चार और पांच, ठीक है। फिर अपन ने क्या किया, जीरो बटा हर है ना, ये जीरो बटा हर यानी जीरो बटा पांच, और यहां पर हर बटा हर यानी पांच बटे पांच, ठीक है। अब बीच में आ गया वन बटे एक बटा पांच, दो बटा पांच और तीन बटा पांच और चार बटा पांच। देखिए इसी के अंदर दो बटा पांच था। तो इस तरह से अपन संख्या रेखा पर किसी परिमेय संख्या को निरूपित कर सकते हैं। ये चीज अपन ने आसानी से सीख ली। अब दूसरी चीज आती है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं होती है। जैसे कि अभी अपन ने क्या खींचा था, जीरो और वन, जीरो और वन खींचा, ये दोनों परिमेय संख्या ही है क्योंकि वन बाई वन लिख सकते हैं और जीरो को भी जीरो बाई फाइव कुछ लिख सकते हैं, ठीक है। तो इनके बीच में कितनी कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती है या होती है, तो इनके बीच में अपरिमित परिमेय संख्या होती है, यानी कि बहुत सारी होती है, अनंत परिमेय संख्या होती है, बहुत सारी परिमेय संख्याएं होती है। दूसरा सवाल होता है कि अपन इनके बीच में कोई भी परिमेय संख्या है कि मैं कह दूं कि जीरो और एक के बीच में पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात करो, तो हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं? तो उसके लिए एक विधि होती है जिसका नाम होता है माध्य की अवधारणा। माध्य की अवधारणा, इस अवधारणा से अपन क्या करते हैं, जो परिमेय संख्याएं हैं उनके बीच में, दो परिमेय संख्याओं के बीच में जितनी भी परिमेय संख्या ज्ञात करनी होती है वो ज्ञात करते हैं। अपने एक उदाहरण से समझते हैं, एक उदाहरण लेते हैं कि एक बटा चार और एक बटा दो के बीच में पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। यह आपकी प्रश्नावली एक पॉइंट दो का पांचवें का क्वेश्चन है आपकी प्रश्नावली में से। तो ये देखिए कि एक बटा चार और एक बटा दो, ये दो परिमेय संख्याएं अपने को दी हुई है और इनके बीच में कितनी ज्ञात करनी है, पांच ज्ञात करनी है। अब देखिए माध्य की अवधारणा क्या होती है। माध्य की अवधारणा का मतलब क्या हुआ कि अपने को माध्य निकालना है। माध्य अपन छोटी कक्षा में सीखा होगा कि दो और छह, दो और छह का माध्य ज्ञात करो तो आप क्या करते, दो प्लस छह करते और दो का भाग देते, यानी आठ बटे दो, यानी माध्य क्या आ जाता, चार। इसी तरह से इनका माध्य ज्ञात करना है, यानी कि अपन माध्य ज्ञात करेंगे तो उनके बीच वाली, माध्य का मतलब होता है ना तो बीच की संख्या है, तो उनकी बीच की संख्या आ जाएगी, ठीक है। इस तरह से अपन करके उनकी पांच संख्या ज्ञात करेंगे। देखिए करते हैं, ठीक है। और, और भी अच्छा होगा साथ साथ में अगर इनको इस तरह से निरूपित करके देखते हैं तो और भी अच्छा अच्छे तरीके से आ जाएगा। एक बट्टे चार को यहाँ पर लिख दिया मान लो, और एक बट्टे दो को यहाँ लिख दिया अपन ने, ठीक है। माध्य का मतलब इन दोनों के बीच की संख्या आएगी। तो सबसे पहले पहली संख्या निकाल रहे हैं अपन, पहली संख्या निकाल रहे हैं तो एक बट्टा चार प्लस एक बट्टा दो दोनों को जोड़ा, पहले अपन जोड़ लेते हैं, उसके बाद दो का भाग दे देंगे, इसके चार लघुत्तम आया, यहाँ पर चार का भाग चार में एक बार, यहाँ पर एक और दो का भाग दो में दो बार, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे दो, यानी तीन बटा चार आ गई। अब इसमें दो का भाग भी देना है, है ना, माध्य ज्ञात कर रहे हैं तो दो का भाग देना है, तो दो का भाग दिया, यानी कि क्या किया, तीन बटे चार गुणा एक बटे दो कर दिया, यानी दो बटे एक था उसका उल्टा कर दिया एक बटे दो, ठीक है। तो क्या आया, तीन बटे आठ, तो इनके बीच की जो संख्या आई वो आई तीन बटे आठ, ठीक है। यानी इन दोनों के बीच में कितनी संख्या आ गई, एक परिमेय संख्या आ गई है, है ना, चार और निकालनी अपने को। अब क्या करते हैं अपन, इसके और इसके बीच में भी माध्य निकाल लेते हैं, तो एक बटा चार और तीन बटा आठ का माध्य निकाल लेते हैं, ठीक है। तो आठ, चार का भाग गया दो बार, यहाँ पर दो, और आठ का आठ में एक बार गया, यहाँ पर तीन, यानी कि पांच बट्टे आठ आ गया, ठीक है। इन दोनों के बीच के आगे पांच बट्टे आठ, ठीक है। अब चौथी तीसरी है, तो तीसरी के लिए अपन क्या करते हैं, इन दोनों के बीच में निकाल लेते हैं, तो तीन बटे आठ और सॉरी यहाँ पर टू से डिवाइड भी करना पड़ेगा अपने को, ये मिस्टेक होगी अपने से, यहाँ ये पांच बटे आठ आ गई, उनको डिवाइड करेंगे टू से, तो टू से डिवाइड करेंगे तो पांच बटे आठ गुणा एक बटे दो, है ना, तो ये हो जाएगी पांच बटे सोलह, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में आ गई पांच बटे सोलह, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में निकालेंगे अपन, इन दोनों के बीच में निकालेंगे तीन बटे आठ और एक बटे दो, तो इन दोनों का लघुत्तम आएगा तो आठ आ गया, तो ये तीन प्लस चार यानी कि सात बटे आठ, और इसको दो से भाग करेंगे तो यानी कि सात बटे आठ गुणा एक बटा दो, है ना, तो ये आ गया सात बटे सोलह। क्या आ गया, सात बटे सोलह, इन दोनों के बीच में क्या आ गया, सात बटे सोलह, ठीक है। आगे बात में कितने आ गई, एक दो तीन आ गई। अब चौथी और पांचवी कहां से निकालेंगे, इन दोनों के बीच में से निकाल लो, इन दोनों में निकाल लो, इन दोनों किसी में से निकाल लेते हैं। चलो अपन क्या करते हैं, इन दोनों के बीच में से निकाल लेते हैं, एक बटा चार और पांच बटे सोलह के बीच में। तो चौथी के लिए क्या करेंगे अपन, एक बटा चार और पांच बटे सोलह का क्या निकालेंगे, माध्य निकालेंगे। पहले इनको जोड़ेंगे, सोलह लघुत्तम आएगा, तो चार का सोलह में चार बार जाता है तो चार, और इधर पांच का पांच, यानी कि नौ बटे सोलह आएगा, ठीक है। और इनको क्या करेंगे, दो से भाग देंगे इसको, दो से भाग देंगे यानी दो बटा एक, और इसको लिख देंगे नौ बटा सोलह गुणा एक बटा दो, यानी क्या हो जाएगा उत्तर नौ बटा बत्तीस। इन दोनों के बीच में जो संख्या आई है वो कौन सी है, नौ बटा बत्तीस। चार आ गई, पांचवी निकालते हैं। पांचवी कहां से निकालें, यहां से निकाल लेते हैं, इन दोनों के बीच की। इन दोनों के बीच की निकालेंगे तो वही माध्य निकालना है अपने को। तो पांच बटे सोलह प्लस तीन बटे आठ, तो इन दोनों का लघुत्तम आ जाएगा सोलह। तो ये सोलह का सोलह में एक बार गया और ये आ गया पांच, और आठ का गया दो बार, दो को तीन से गुणा करेंगे छह, यानी कि ग्यारह बटे सोलह, ग्यारह बटे सोलह आ गया। अब क्या बचा, दो का भाग बच गया, दो का भाग दिया तो आ गया ग्यारह बटे सोलह गुणा एक बटा दो, यानी उत्तर आया ग्यारह बटे बत्तीस। यानी इन दोनों के बीच में जो आई है वो है ग्यारह बटा बत्तीस। देखिए अपने को पांच बोला था, अपन ने पांच निकाल ली, एक दो तीन चार और पांच, ये पांचों देखो इन दोनों के बीच में है, एक बटा चार और एक बटा दो के बीच में। इस तरह से अगर अपने को दस पूछते ना तो दस भी निकाल लेते, इनके बीच में निकालते जाते। तो इनके बीच में अपन चाहे जितनी परिमेय संख्याएं निकाल सकते हैं दो परिमेय संख्याओं के बीच में। इस उदाहरण से अपन अच्छे तरीके से समझ गए। दूसरी बात अपन ने क्या समझी इसके अंदर, ये समझ गए कि निकालते कैसे हैं, कैसे निकालते हैं, माध्य से निकालते हैं। माध्य कैसे निकालेंगे, पहले दोनों परिमेय संख्या को जोड़ेंगे, जोड़ के उनके उनमें क्या करेंगे, दो का भाग दे देंगे, तो उनके बीच की जो परिमेय संख्या है वो आ जाएगी, उसी को मध्य परिमेय संख्या बोलते हैं। तो बच्चों इसके साथ ही हमारा ये पार्ट खत्म होता है और इसके साथ ही हमारा अध्याय भी पूर्ण होता है। और इस अध्याय में अपन ने क्या क्या सीखा कि परिमेय संख्याएं क्या होती हैं, उनके गुणधर्म कैसे होते हैं, क्या होते हैं, और उनका जो योज्य तत्सम है वो क्या होता है, गुणात्मक तत्सम क्या होता है, परिमेय संख्याओं को अपन किसी भी जो संख्या रेखा है उस पर किस तरह से निरूपित कर सकते हैं, परिमेय संख्याओं के बीच में अगर दूसरी परिमेय संख्या ज्ञात करनी हो दो परिमेय संख्याओं के बीच में तो वो किस तरह से ज्ञात कर सकते हैं, ये सभी सभी चीज़ें अपन ने इस अध्याय में सीखी। अब अपन मिलेंगे दूसरे अध्याय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।